तो स्टार्ट करते हैं अपने अगले कॉन्सेप्ट वीडियो से, जिसका नाम है Peripheral Nervous System या फिर पीएनएस। तो अभी हमने देखा था कि जो हमारा ब्रेन होता है वही होता है हमारा इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग सेंटर, और वो पार्ट होता है हमारे सीएनएस का या फिर सेंट्रल नर्वस सिस्टम का। और वो करता क्या है? वो हमारे सारे बॉडी पार्ट्स को कंट्रोल करता है। अब जब वो बॉडी पार्ट्स को कंट्रोल कर रहा है तो ब्रेन से बॉडी तक कोई तो इन्फॉर्मेशन जाएगी, राइट? जो इन्फॉर्मेशन जाएगी वो कैरी होती है हमारी Peripheral Nervous System के थ्रू। तो जो हमारा Peripheral Nervous System है वो कंप्राइज करता है हमारे सारे नर्व्स को जो हमारे एसोसिएटेड होते हैं सेंट्रल नर्वस सिस्टम के साथ। अब जो हमारा Peripheral Nervous System है उसके अंदर नर्व्स होती हैं, हमने ये तो देख लिया। अब नर्व्स भी जो होती हैं वो दो तरीके से प्रेजेंट होती हैं, या तो वो क्रेनियल नर्व्स कहलाएँगी या तो वो स्पाइनल नर्व्स कहलाएँगी। अब जो क्रेनियल नर्व्स हैं वो क्रेनियल नर्व्स क्यों कहला रही हैं? क्योंकि वो नर्व्स हैं जो हमारे क्रेनियम से ओरिजिनेट हो रही हैं। जो भी नर्व्स हमारे क्रेनियम से ओरिजिनेट होंगी हम उनको बोलेंगे क्रेनियल नर्व्स, और जो नर्व्स हमारी स्पाइनल कॉर्ड से ओरिजिनेट होंगी, स्पाइनल कॉर्ड से निकल के आ रही होंगी, हम उनको बोलेंगे स्पाइनल नर्व्स। अब देख लेते हैं कितनी कितनी क्रेनियल या फिर कितनी स्पाइनल नर्व्स प्रेजेंट है। तो अगर आप देखेंगे क्रेनियल नर्व्स को तो क्रेनियल नर्व्स होती हैं बारह पेयर्स में, ठीक है। और अगर आप स्पाइनल नर्व्स देखेंगे तो वो होती हैं थर्टी वन पेयर्स। आपको दिख रहा है क्रेनियल नर्व से ज़्यादा प्रेजेंट होती हैं स्पाइनल नर्व्स अगर आप कंपेयर करें तो। तो जो हमारा पेरिफेरल न्यूरल सिस्टम है वो डिवाइडेड है दो पार्ट्स में, हम उसको दो कैटेगरीज में पढ़ेंगे। दोनों के नाम देख लेते हैं पहले क्या-क्या है। तो पहला है सोमैटिक न्यूरल सिस्टम और दूसरा है ऑटोनॉमिक न्यूरल सिस्टम। अब जो हमारा सोमैटिक न्यूरल सिस्टम है वो वापस से डिवाइडेड है दो पार्ट्स में, उनके नाम देख लेते हैं, cranial nerves and spinal nerves. अभी हमने क्रेनियल नर्व्स और स्पाइनल नर्व्स के बारे में सीखा था। अब हम देख लेते हैं ऑटोनॉमिक न्यूरल सिस्टम के अंडर क्या-क्या आ जाता है। तो इसके अंडर तीन चीज़ें आती हैं। सबसे पहले आप देख रहे हैं सिंपैथेटिक न्यूरल सिस्टम, उसके नाम है parasympathetic neural system and visceral neural system. तो जो हमारा सेंट्रल नर्वस सिस्टम होता है या फिर हमारा सीएनएस होता है वो कंट्रोल करता है हमारे वॉलंटरी ऑर्गन्स को। वॉलंटरी से आप क्या समझते हैं? वॉलंटरी मतलब जो आप अपनी मर्जी के हिसाब से कर पाएँ। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पर आपको लेग्स मूव होते हुए दिख रहे हैं तो आप अपने लेग्स अपने हिसाब से मूव कर सकते हैं या फिर हैंड मूवमेंट भी आपका अपने हिसाब से ही होता है। तो जो भी मूवमेंट आप अपनी मर्जी के हिसाब से कर पा रहे हैं हम उनको वॉलंटरी मूवमेंट्स कहते हैं। तो हमारा सेंट्रल नर्वस सिस्टम हमारे वॉलंटरी ऑर्गन्स को कंट्रोल कर रहा है और जो हमारे हैंड्स लेग्स से मसल्स अटैच्ड हैं हम उसको स्केलेटल मसल्स बोलते हैं। बट ये जो हमारा सीएनएस है ये कौन से Peripheral Nervous System के थ्रू इसको कंट्रोल करता है? उस Peripheral Nervous System का नाम है सोमैटिक न्यूरल सिस्टम।
अब जैसे कि हमारा central nervous system voluntary organs को कंट्रोल करता है, वैसे ही वो इनवॉलंटरी को भी कंट्रोल करता है। वॉलंटरी का मतलब हमने क्या सीखा है कि हमारी मर्जी से होगा। तो जो इनवॉलंटरी है वो कुछ ऐसे होंगे जो हमारी बॉडी में हो तो रहे हैं बट हमारी मर्जी के हिसाब से नहीं होते हैं। जैसे आप प्यूपिल डायलेशन का एग्जाम्पल ले सकते हैं। जब आपकी आंखों पे ज़्यादा लाइट पड़ती है या ज़्यादा अंधेरा पड़ता है, उसके हिसाब से आपकी आंखों का प्यूपिल डायलेट करता है। या फिर दूसरा एग्जाम्पल आप देख सकते हैं हार्ट बीट। क्या आप अपनी मर्जी से अपने दिल की धड़कन को रोक सकते हैं? नहीं, इसीलिए ये एक इनवॉलंटरी केस है। अब जैसे यहाँ पर वॉलंटरी वाले केस में आपने क्या देखा था, कौन सा पेरिफेरल वाला पार्ट कंट्रोल करता था? Somatic neural system. Involuntary वाले पार्ट को कौन कंट्रोल करता है? वो कंट्रोल होता है ऑटोनॉमिक न्यूरल सिस्टम के थ्रू। तो जब हमारी बॉडी स्ट्रेसफुल कंडीशन में होती है, स्ट्रेसफुल कंडीशन में हमारी बॉडी में कुछ चेंजेस आते हैं। वो चेंजेस आते हैं एक नर्वस सिस्टम के थ्रू जिसको हम बोलते हैं सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम। अब क्या-क्या चेंजेस देखने को मिल सकते हैं? सबसे पहला तो ये कि हम देख सकते हैं कि हमारी आर्टरीज कॉन्ट्रैक्ट होंगी। इसके अलावा हमें देखने मिलता है कि जो प्यूपिल है वो डायलेट कर जाता है और हार्ट रेट भी इंक्रीज करती है। अब सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम ने स्ट्रेस की वजह से बॉडी के अंदर ये सारे चेंजेस तो ला दिए हैं, बट हमें इसको वापस नॉर्मल स्टेट पे लाना भी ज़रूरी है। तो वो कौन लेकर आएगा? वो आपका कंट्रोल करता है पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम। तो अभी हमने क्या देखा था, आर्टरीज कॉन्ट्रैक्ट की थी जो सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम के थ्रू था। अब पैरासिम्पैथेटिक क्या करेगा, उसको डायलेट कर देगा। जो प्यूपिल डायलेट हुआ था स्ट्रेसफुल कंडीशन में, जो प्यूपिल डायलेट हुआ था वो वापस से क्या करेगा, कॉन्ट्रैक्ट कर जाएगा। एंड हार्ट रेट क्योंकि इंक्रीज हुआ था तो पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम क्या करेगा, उसको वापस से डिक्रीज करेगा और नॉर्मल कंडीशन पे लाने की कोशिश करेगा। तो अब हम बात करेंगे विसरल न्यूरल सिस्टम की। जो हमारा सेंट्रल नर्वस सिस्टम है या फिर सीएनएस है, वो इन्फॉर्मेशन भेजता है हमारे विसरल न्यूरल सिस्टम को, और बदले में हमारा जो विसरल न्यूरल सिस्टम है वो इस इन्फॉर्मेशन को प्रोसेस करके वापस से भेज देता है हमारे सीएनएस या फिर सेंट्रल नर्वस सिस्टम के पास। और जो हमारा विसरल न्यूरल सिस्टम है उसके तीन पार्ट्स हैं। क्या-क्या चीज़ें इसमें इंक्लूड होती हैं देख लेते हैं। इसमें आते हैं हमारे नर्व्स, जिसको हम विसरल नर्व्स बोलते हैं। उसके साथ आते हैं फाइबर्स, जिसको हम विसरल फाइबर्स बोलते हैं। और तीसरा आता है हमारा गैंग्लिया। गैंग्लिया के बारे में हम पहले भी सीख चुके हैं। तो जो हमारे नर्व फाइबर्स हैं हमारे पीएनएस के या फिर पेरिफेरल न्यूरल सिस्टम के, वो दो टाइप्स के होते हैं। एक एक करके दोनों टाइप्स को हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले आते हैं आपके एफरेंट फाइबर्स। जो एफरेंट फाइबर्स हैं वो कर क्या रहे हैं, वो हमारे टिश्यू या ऑर्गन से इंफॉर्मेशन लेकर जा रहे हैं कहाँ तक, हमारे सीएनएस तक या फिर सेंट्रल न्यूरल सिस्टम तक। और दूसरे होते हैं हमारे एफरेंट फाइबर्स। अब यहाँ पर हमने क्या देखा था कि जो एफरेंट ए वाले एफरेंट फाइबर्स हैं ये टिश्यू से कहाँ तक ले जा रहे थे, सीएनएस तक।
जो एफरेंट है वो इसका जस्ट ऑपोजिट काम करेंगे, वो सीएनएस से इंफॉर्मेशन ले जाएंगे हमारे टिश्यू या फिर ऑर्गन तक। तो याद रखिएगा जो ए वाला एफरेंट है वो टिश्यू ऑर्गन से कहाँ पर ले जा रहा है, सीएनएस तक, और जो ई वाला एफरेंट है वो आपका सीएनएस से ले जा रहा है टिश्यूज या फिर ऑर्गन्स तक।